जय जगन्नाथ, जय पंचसखा। Satya Bhanja YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। मालिका में लिखा है सोलह मंडल के बारे में, जैसे माँ आद्या मंडल, माँ सारला मंडल, माँ मंगला मंडल, माँ बिरजा मंडल, माँ कटकचंडी मंडल और बहुत सारे हैं। आज हम जिस वीडियो का अनुवाद करेंगे वो उड़ीसा के राजधानी भुवनेश्वर में, जिसको माँ गौरी मंडल कहते हैं, जिसके, जिसका वर्णन मालिका में है। उड़ीसा के राजधानी जो भुवनेश्वर का नाम मालिका में एकमरा क्षेत्र लिखा गया है। और इस एकमरा क्षेत्र में बहुत सुंदर और प्रसिद्ध मालिका में लिखा गया एक सुंदर सा पीठ है, जिसका नाम शिखर चंडी मंदिर है। बहुत ही सुंदर मंदिर है और चारों तरफ हरियाली है। अगर आप आना चाहते हैं तो आ सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। आज हम जिस बातचीत का अनुवाद करेंगे वो Satya Bhanja और मंदिर के मुख्य पुजारी चंदन पंडित जी के बारे में होगा। चंदन पंडित जी कहते हैं, माँ के अनुभूति तो बहुत सारे हैं जो बोलने से ख़त्म नहीं होगा, लेकिन आज मैं एक जानकारी दूंगा। त्रेता युग में जब राम और लक्ष्मण जी इस रास्ते से गुजर रहे थे, तब उनको बहुत भूख और प्यास लगी थी और वो कुछ समय के लिए यहाँ विश्राम भी किए थे। तब उन्होंने माँ का स्मरण किया था और तभी माँ यहाँ आकर प्रभु राम और लक्ष्मण जी को फल और पानी प्रदान किया था, जिसको खाकर प्रभु राम और लक्ष्मण जी बहुत सुकून और बहुत संतुष्टि उनको मिला था। और वो एक पत्थर लेके उस पत्थर को माँ का स्वरूप देके पूजा करना स्टार्ट किए थे। उस पत्थर पर लक्ष्मण जी ने चित्र भी बनाया था और तब से वो माँ लक्ष्मण चंडी के नाम से मशहूर था। लेकिन कलयुग में माँ लक्ष्मण चंडी से बदलकर Maa SikharChandi का नाम से मशहूर हो गया। ये इसलिए हुआ क्योंकि ये एक मन, ये मंदिर एक पर्वत के शिखर के ऊपर है, इसलिए ये अभी Maa SikharChandi के नाम से जाना जाता है। ये पर्वत दो भाग में विभाजित है, एक हनुमान जी के नाम से है और एक Maa SikharChandi के नाम से है। पंडित जी हर दिन सुबह पहले महावीर या हनुमान जी का पूजा करते हैं और फिर Maa SikharChandi का पूजा करते हैं। पंडित जी आगे कहते हैं कि यहाँ गुप्त सुरंग है जिससे वो हनुमान जी के मंदिर जाते हैं पिछले दस साल से। बल्कि और एक गुप्त सुरंग है जो इस पर्वत को खंडगिरी पर्वत से जोड़ता है। लेकिन बहुत दुख की बात है, यहाँ पर्वत के पेड़ बहुत काटे जा रहे हैं और पत्थर भी तोड़े जा रहे हैं, जिससे इस पर्वत को बहुत नुकसान भी हो रहा है।
आगे बताते हुए पंडित जी बोलते हैं, लगभग 300 साल पहले बारंग बोल के एक जगह है, उस जगह पर कानिका राजा राज करते थे और वो माँ बारहभुजा, जो बारह हाथों वाली माँ है, उनको बारहभुजा बोलते हैं उड़िया में, क्या मंदिर जो खंडगिरी पर्वत पर स्थित है वहाँ पर जाने के लिए निकले थे। उस समय यहाँ पर एक नदी भी था और राजा नाव पर सवार होकर माँ के दर्शन के लिए निकले थे। नाव को उस समय बोईतो बोलते थे ओडिया में। तो शिखरचंडी पर्वत के नीचे जो किट कैंपस का जगन्नाथ मंदिर है, जो श्री अच्युता सामंत ने बनाया है, उसको बोईतो बड़ा बांको भी बोलते हैं, जैसे बोईतो चौक कहते हैं। तो जब राजा निकले थे बोईतो में, तो नदी से जा रहे थे, उस जगह में राजा का नाव जो बोईतो चौक है वहाँ पर राजा का नाव डूब डूबने लगा था। तो ये इसलिए हुआ था जो राजा जो माँ बारहभुजा के वहाँ दर्शन के लिए निकले थे, तो उनसे पहले उनको Maa SikharChandi का दर्शन करना था, क्योंकि बोलते हैं Maa SikharChandi बड़ी बहन है माँ बारहभुजा के। तो पहले बड़ी बहन का अनुमति ना लेके वो छोटी बहन जो माँ बारहभुजा उनका दर्शन नहीं कर सकते हैं। मगर राजा को ये पता नहीं था, तो वो माँ बारहभुजा का दर्शन के लिए निकले थे जो छोटी बहन है, इसलिए उनका बोईतो डूबने लगा था, उनका नाव डूबने लगा था। तो जब उनको ये पता चला तब वो वो सुरंग से, जो वहाँ पर सुरंग था, वो सुरंग से वो Maa SikharChandi का दर्शन करने गए और वो शिखरचंडी का जो पहाड़ है वहाँ पर माँ का दर्शन करके वहाँ पर और एक सुरंग था जो खंडगिरी से जुड़ता था, उस सुरंग से वो माँ बारहभुजा का दर्शन किए थे। तो पंडित जी वही बोलते हैं कि ये एक सुरंग है, यहाँ से आपका खंडगिरी से लेकर आपका शिखरचंडी पहाड़ तक एक सुरंग है जो दोनों को जोड़ता है, जो अभी बंद है। पंडित जी कहते हैं कि ये पहले एक पोथी में लिखा गया था, फिर इसका एक नकल एक पांडुलिपि में लिखा गया। तो वो पोथी तो अभी नहीं है, मगर वो पांडुलिपि अभी भी है। मालिका के बहुत ग्रंथ में लिखा है, जब हीराकुद बांध टूटेगा और उसका पानी पारादीप के समुंदर के पानी जो सुनामी में आएगा, उस वो दोनों मिल जाएंगे, जो साठ फुट तक चलेगा वो जल प्रलय जो होगा, और उसका पानी खंडगिरी और शिखरचंडी के पर्वत को छुएगा।
तो भक्त सब जो पर्वत के शिखर पर पहुंच जाएंगे और माँ उन सब की रक्षा करेगा। और ये समय बहुत जल्दी आने वाला है। माँ बहुत जल्दी पृथ्वी पर आकर अपने भक्तों का उद्धार करेंगे। वही भक्तों का उद्धार होगा जो हरिनाम करते रहेंगे और जो हरिनाम करते होंगे। कुछ गिने चुने भक्त ही उद्धार होंगे। पंडित जी कहते हैं ये समय बहुत जल्दी आएगा, क्योंकि पहले इस मंदिर में कोई नहीं आता था। अब भी लोग आना चालू किए हैं, लोग अभी कुछ आते हैं आते हैं इस मंदिर में। तो जो जो भक्त हैं उन सब का उद्धार माँ करेंगे और सब पापियों का संहार होगा। सात दिन सात रात अंधेरा होगा, तब माँ अपने रुद्र रूप चंडी रूप में रहेंगे और पापियों का संहार करेंगे और भक्तों का उद्धार करेंगे। पंडित जी आगे कहते हैं इस कलयुग में लोग सुबह उठते हैं, नहाते हैं, लेकिन कोई पूजा नहीं करता है, कोई भगवान का नाम नहीं लेता है। घर में भगवान का मंदिर होता है मगर कोई पूजा नहीं करता, किसी के पास वक्त नहीं है। अगर हम गाड़ी से जाते हैं, गाड़ी में बैठे रहते हैं चप्पल जूता पहनकर, बस सामने मंदिर के सामने से गुजरते हैं, बस हाथ जोड़ के नमस्ते करके निकल जाते हैं, बस दर्शन करके निकल जाते हैं। ये सब गलत है। अगर भगवान का नाम लेना है तो बस एक घंटा, नहीं तो तीस मिनट, नहीं तो एक मिनट सच्चे मन से अगर हम भगवान का नाम लें, बस उतना ही काफ़ी है। निस्वार्थ रूप से हमको भगवान का नाम लेना है, बस उतना ही काफ़ी है। लेकिन हमारे पास वो समय नहीं है, तो ये सब गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर अपने अंतर से हम माँ को बुलाएंगे तो माँ कहीं पर भी हो, माँ अपने भक्तों को उद्धार करने जरूर आएगी। कुछ अगर विपत्तियाँ आती है सामने तो कुछ ऐसे घटनाक्रम होते हैं जो हमें वो विपत्तियों को दर्शाते हैं या उस विपत्तियों का लक्षण दिखाते हैं। जैसे हम सोचिए गाड़ी में जा रहे हैं तो सामने कोई गौ माता आ जाती है, कुत्ता बिल्ली आ जाती है, तो हम गाड़ी को थोड़ा रोकना चाहिए, तो थोड़ा मानना चाहिए कि ये सब हो रहा है तो कहीं ना कहीं हो सकता है कोई विपत्ति आने वाली है जिसका कोई एक संकेत है। लेकिन आजकल कोई नहीं मानता है। गौ माता सामने आ जाए तो कोई मारता है गौ माता को, कुत्ते बिल्ली को कोई मारता है, इस पर कोई आजकल विश्वास ही नहीं करता है। पंडित जी बोलते हैं कि ऐसे बहुत लोग हैं जो SikharChandi मंदिर में आते हैं और पंडित जी को पूछते हैं क्या सच में भगवान है? हम तो भगवान को डेली पूजा करते हैं या भगवान को डेली मांगते हैं, बट भगवान हमको कुछ नहीं देता है। क्या सच में भगवान है? बहुत लोग मानसिक करने भी आते हैं, लेकिन उनके मानसिक का मतलब ही नहीं पता होता। कोई आता है कि मेरा पति आईएएस ऑफिसर बन जाए, लेकिन अगर वो पढ़ाई नहीं करेगा, उसके लिए अगर मेहनत नहीं करेगा तो आईएएस ऑफिसर कैसा बनेगा? बस मानसिक कर देने से वो नहीं होता, उसके लिए हमको कर्म भी करना पड़ता है। और कोई आते हैं जो मानसिक करते हैं अपने बच्चे होने के लिए, अगर हस्बैंड वाइफ दोनों आते हैं कि उनका बच्चा लड़का लड़की कुछ भी हो जाए, लेकिन उसके लिए हमको पति पत्नी के बीच अच्छा संबंध होना चाहिए। आजकल पति पत्नी के बीच कोई अच्छा संबंध नहीं रहता है, सब झगड़ा करते हैं, ज़्यादातर सब फ़ोन पे लगे रहते हैं, किसी के पास समय नहीं होता। पत्नी पत्नी पति पत्नी अपने अपने आप को कोई समय नहीं देते हैं। तो मानसिक करने से कुछ फ़ायदा नहीं होगा और ना ही वो मानसिक पूरा होगा। मानसिक का अर्थ नहीं समझते, लेकिन मानसिक करने आ जाते हैं। अगर वो पूरा नहीं होता तब बोलते हैं भगवान नहीं है, भगवान हमारे लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। मालिका में लिखा है, नारी के लिए युग का अंत हुआ था और नारी के लिए युग का अंत होगा। Satya Bhanja आगे पूछते हैं, जलका पर्वत में सात सौ बावन गुफा है, खंडगिरी में भी बहुत सारी गुफा है, क्या SikharChandi में भी कोई गुफा है? तो पंडित जी कहते हैं कि यहाँ भी बहुत सारे गुप्त गुफा है, लेकिन वो सब बंद है। जैसे पहले कहा था, यहाँ से खंडगिरी तक गुफा है जो यहाँ से खंडगिरी पर्वत को जोड़ता है, और वो उस गुफा के अंदर जाने का भी कोशिश किए थे, मगर वो आगे जाकर बंद हो जाता है और वो बहुत पतला सा गुफा है, तो वहाँ घुसना भी थोड़ा मुश्किल है। आगे पंडित जी एक पत्थर दिखाते हैं, एक अनोखा नीला पत्थर, जो पत्थर उनको उनके गुरुजी ने अपना देह त्याग करने से पहले दिया था। उनके गुरुजी जो श्री शैलेंद्र नारायण नंदा है, उन्होंने उनको ये दिया था। ये क्रिस्टल है या पत्थर जो भी है क्रिस्टल है, जो उनको मदद करता है लोगों की सहायता करने के लिए। उदाहरणतर एक फैमिली अपने बच्चों को, बच्चा खो गया था उनका, जो वो पंडित जी के पास आए थे। उनका एक लड़का लड़की है आठ साल का और लड़का है पाँच साल का, दोनों खो गए थे। एक बार नहीं तीन बार खो गए थे और तीनों बार वो पंडित जी के पास आए थे। तो पहली बार जब आए थे तो पंडित जी ने वो पत्थर के सहायता से और माँ के सहायता से उन्होंने बोला था कि वो दक्षिण दिशा में गए हैं, आप वहाँ जाइए आपको मिल जाएगा। और उन, वो गए थे कटक के तरफ और उनको वो बच्चे मिल गए थे। तो कुछ दिन पहले बच्चे तीसरी बार खो गए थे, तो पंडित जी ने आ, उनकी सहायता की थी और उनके मदद से वो बच्चे खंडगिरी के आसपास घूम रहे थे, तो उनको वो मिल गया था। ये पत्थर को इस्तेमाल करते हुए पंडित जी को चार साल हो गए हैं और सौ प्रतिशत उनको सफलता मिला है इस पत्थर के वजह से। तो पंडित जी आगे कहते हैं कि ये वो कल्याण कर रहे हैं अपने भक्तों के लिए। जो भी लोग यहाँ आते हैं, जिनको कुछ भी समस्या होता है उनको वो करते हैं, उसके बदले वो ना कुछ मांगते हैं और ना कुछ लेते हैं उनसे। ये बस उनके गुरुजी ने उनको बोला था ये पत्थर देने से पहले कि ये लोगों के लिए करना, लोगों के कल्याण के लिए करना, जो भी भक्त जो भी मुसीबत में हो उनके लिए करना। तो वो वही करते हैं, लोगों के लिए करते हैं, ना इनके बदले वो कुछ मांगते हैं ना उनको कुछ चाहिए होता है।
अंत में पंडित जी बस यही बोलते हैं भक्तों को कि हम मनुष्य हैं, हमको एक ना एक दिन ज़रूर हम मर जाएंगे। चाहे हम जितने करोड़पति हो या जितने लोकप्रिय हो, बस हम सब मर जाएंगे। बस चार कंधे लगेंगे और कोई कुछ नहीं लेके जाएगा। पर मरने से पहले ऐसा कुछ करके जाना कि लोग आपको याद रखेंगे। कभी किसी से कुछ उधारी मत रखना, बस लोग आपको याद रखें अपने कर्म के लिए, अच्छे कर्म के लिए, बस वही कुछ करके जाना। भगवान कभी भी किसी से कुछ नहीं मांगते हैं, बस भक्ति देखते हैं। कोई पाँच रुपया का दीप जलाए या कोई पाँच सौ का दीप जलाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस आपका भक्ति अगर सच्ची है तो भगवान आपका मनोकामना पूरी तरह से आ, पूरा करते हैं। यहाँ बहुत भक्त आते हैं जब उनका मनोकामना या मानसिक पूरा हो जाता है बलि चढ़ाने के लिए। तो दस बीस साल पहले यहाँ पर बकरे या मुर्गे का बलि चढ़ता था, लेकिन अभी गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है, तो अभी बस रक्त लौकी का ही बलि चढ़ता है। तो और उसके अलावा यहाँ चंडी पाठ भी होता रहता है। जिन लोगों का चंडी पाठ कराना होता है तो यहाँ चंडी पाठ होता है। भक्तों, अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। पंडित जी आपके लिए यहाँ है, आपका सहायता भी करेंगे। आपका कोई आ, समस्या है, कुछ भी परेशानी है, आप यहाँ आ सकते हैं, पंडित जी से मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं। और यह मंदिर बहुत ही सुंदर है, माँ का दर्शन आप कर सकते हैं, पहाड़ के ऊपर है। तो SikharChandi भुवनेश्वर में स्थित है, आप यहाँ पर आराम से आ सकते हैं। चलिए सब भगवान का नाम लेते हुए जीवन को सार्थक बनाते हैं। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।